हेलो फ्रेंड्स, हमारी estitching channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम आपको चौड़ी मोहरी वाली सलवार बताएँगे। ये हमने कॉटन का कपड़ा लिया है और देखिए ये जो सलवार है वो हम सिर्फ तीन मीटर कपड़े में से बना रहे हैं, तो आप इससे ज़्यादा भी बना सकती हैं। यानी कि जो सलवार कुर्तियों के साथ, रेडीमेड कुर्तियों के साथ कपड़े आते हैं वो वाला सलवार का कपड़ा है। तो ये हमारा तीन मीटर कपड़ा पूरा है, तो इसी में से आज हम चौड़ी मोहरी की सलवार बन, बता, बनाएंगे। तो देखिए जिसके लिए हम पहले जो हमारा कपड़ा है उसको खोल के चार फोल्ड में रखेंगे और उसके बाद इसमें सबसे पहले पार्ट की कटिंग करेंगे। तो देखिए हमने पार्ट के लिए कपड़े को पहले टू लेयर में किया और अब उसके बाद हमने इसको फोर लेयर में कर दिया है। और देखिए उसके बाद उसके बाद हम इसमें से कप, उसके लिए कपड़ा कम करेंगे। अपने जो हम मोहरी वो बेल्ट लेंगे उसके लिए हम इसमें से कपड़ा अभी कम नहीं करेंगे, बाद में कम करेंगे। पहले हम इसमें से कटिंग कर लेते हैं। तो जो हम बेल्ट की लेंथ, पार्ट की लेंथ है वो हम ले रहे हैं थर्टी फाइव इंच। और देखिए इसमें जो हम ये सलवार हमारी बन के तैयार होगी वो चालीस की बन के तैयार होगी। तो हमने यहाँ पैंतीस इंच पे निशान लगा लिया है और उसके बाद हम यहाँ से इस कपड़े को कटिंग कर देंगे पूरे को। तो यहाँ से एक सीधी लाइन ड्रॉ करके और जो हम कपड़ा कम करेंगे मोहरी के लिए वो हम पहले इसको अलग कर लें, उसके बाद हम इसमें से कम करेंगे, क्योंकि उसके बाद फिर क्या होगा ना कि हमारा जो कपड़ा है वो सेप बच जाएगा हमारी बेल्ट के लिए, हमारी मोहरी के लिए। जैसे बेल्ट में जॉइंट लगाना होता है तो हमने देखिए कपड़ा एक साइड को बचा दिया है और ये हमने इसको चार फोल्ड में रख लिया है। तो हम इसकी जो लेंथ है वो तैयार हम ले रहे हैं सात इंच, क्योंकि हमारी छः इंच की मोहरी तैयार होगी तो बस हम एक इंच ही ज़्यादा लेंगे, उससे ज़्यादा हम नहीं लेंगे, क्योंकि चौड़ी मोहरी बनानी है तो आपको थोड़ा सा कपड़ा कम लेना होगा। तो ये मेरा सात इंच है। अब इस एक्स्ट्रा कपड़े को हम यहाँ से अलग कर देंगे और ये हमारे दो पार्ट निकल आएंगे और इसमें से हम जो हमारा बंद वाला पार्ट है उसको भी हम अलग करके फिर बेल्ट की कटिंग करेंगे। अब इस कपड़े को बचा देंगे क्योंकि ये हमारी मोहरी में और हमारी बेल्ट में जॉइंट के काम आ जाएगा, नाड़ा वगैरह इसमें से बन जाएगा। तो हमारे देखिए दो पार्ट कट के तैयार हो चुके हैं। अब हमारा जो ये वाला कपड़ा है इसको भी हम अलग कर देंगे और अब हम अपनी बेल्ट की कटिंग करेंगे। तो देखिए ये हमने बेल्ट ले ली है, तो हम बेल्ट की जो लेंथ है वो हम यहाँ से लेंगे। तो हम देखिए हमारी बेल्ट की लेंथ है छः इंच, हमारी तैयार होगी बेल्ट, ठीक है। उसमें हम दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे जो हम नाड़ा फोल्ड नाड़े के लिए नेफा बनाएंगे। तो हमने यहाँ आठ इंच लिया है और उसके बाद इस दोनों को हम मिला के तैयार करेंगे। ये हमारी जो बेल्ट की लेंथ है तो वो हमारे पास बीस इंच है, तो इसमें हम और भी मिलाएंगे, थोड़ा सा कपड़ा जोड़ेंगे क्योंकि ये हमारे पास कम है तो हमको बाईस इंच की चाहिए। तो इतना कपड़ा हम यहाँ पे जो हमारा भी मोहरी में से बचा है पार्ट में से, उसमें से हम थोड़ा सा कपड़ा इसमें सिलाई करते टाइम जोड़ लेंगे। तो हमारी बेल्ट की कटिंग हो गई। अब जितना भी कपड़ा बचा है उसको हम टू फोल्ड में बिछा देंगे और उसके बाद इसमें से हम अपनी कलियों की कटिंग करेंगे। तो देखिए कपड़े को टू फोल्ड में बिछा दिया है। अब हम क्या करेंगे कि ये दो पार्ट में है, आप देख सकते हैं कली। तो अब हम लगाएंगे आसन के लिए निशान। पहले देख लीजिए कि यहाँ से जो मेरी खुली साइड है और एक मेरी बंद साइड है और ये इसकी लंबाई है, तो हम यहाँ से लगाएंगे अब तो सबसे पहले आप आठ इंच ऊपर निकाल दीजिए मतलब दो तरीके से लगा सकती हैं और या फिर ऐसे भी लगा सकती हैं जैसे कि मैं बता रही हूँ। तो मैं यहाँ लगाऊँगी आसन के लिए निशान आठ इंच पे, ठीक है। और अगर आप, आपको ऐसे अंदाज़ा ना हो तो आप आठ इंच पहले बेल्ट का निकाल दीजिए। देखिए जैसे सात इंच ही मान के चलिए, क्योंकि हमारा दो इंच तो फोल्ड हो जाएगा, तो हमने सात इंच ऊपर निकाल के रख रही हैं, तो पूरा हमारा चालीस की सलवार बन के तैयार हो रही है। एक इंच या दो इंच आप ऐसे भी ले सकती हैं और इस तरीके से देखिए जैसे हम आपको बता रहे हैं और ऐसे ही हम निशान दूसरी साइड लगा लेंगे। तो यहाँ से भी हम ऐसे ही आठ इंच पे निशान लगा के और दो इंच इस तरीके से ले लेंगे। और फिर देखिए हम क्या करेंगे कि इस वाले इंच को इस निशान से मिला के ऐसे देखिए तिरछा करके मिलाएंगे इस तरीके से। यहाँ से हल्की सी गोलाई करके हम मिलाएंगे इसको। ये देखिए हल्की सी गोलाई देनी है आपको बीच में। यहाँ से गोलाई देने के बाद अब इनकी हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ये देखिए यहाँ से कटिंग की मोहरी वाली साइड से अब हम सीधा इसको गोलाई में ही लेके जाएंगे। और गोलाई में ले जाने के बाद अब हम अपनी दूसरी मोहरी की तरफ आ चुके हैं। अब इसको भी हम ऐसे ही कटिंग कर देंगे। अब उसके बाद यहाँ से हम कपड़े को अलग कर देंगे और जो बंद वाली कली है उसको भी हम अलग कर देंगे यहाँ से। और उसके बाद इसकी सिलाई स्टार्ट करेंगे। और प्लीज़ हमें कमेंट करके बताना अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हैं तो, अगर पसंद आती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें और जो नए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि, और बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखिए ये हमने टोटल कटिंग कर ली है। एक्स्ट्रा कपड़ा हमारा जो मोहरी में से बचा है उसके लिए हम लगा लेंगे मोहरी में। तो हम सबसे पहले अपनी एक पार्ट लेंगे और एक कली लेंगे और उसको हम इस तरीके से जॉइंट कर देंगे। ये देखिए एक कली और एक पार्ट को हमने जॉइंट कर लिया है इस तरीके से। ये देखिए ये हमने सीधा निशान लगाया और ऐसे एक सीधी लाइन से हम इसे सिल लेंगे। और जैसे हम एक पार्ट में हम अपनी दो कलियां जॉइंट करते हैं तो इसी तरीके से हमने एक पार्ट लिया और अपनी दो कलियां उसमें जॉइंट कर ली। तो ये हमारी कली बिल्कुल बराबर आई है। अगर आपकी थोड़ी बहुत ऊंची भी आती है, एक दो इंच ऊंची, तो भी चलेगा, क्योंकि उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस चीज़ पे। बाई चांस तीन इंच भी ऊंची है तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता सलवार पे, तब भी बहुत अच्छी सलवार बनती है। अगर पार्ट की <clears throat> लेंथ पैंतीस ली है तो पैंतीस ही कली की ले लीजिए, और बाई चांस कली की ऊंची भी बैठ रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, बनती है उतने में अच्छी। तो यहाँ से दूसरी साइड से हम कलियाँ ज्वाइंट कर लेंगे। अब देखिए जैसे हम एक पैर की तैयार कर रहे हैं, अब जो दूसरा पैर होगा उसकी तो आपको पता ही है सेम ही तैयार करनी होती है, जैसे इसकी कर रहे हैं ऐसी उसकी कर लेंगे। फिर उसके बाद बेल्ट को तैयार करेंगे और फिर इसकी प्लेटें भरेंगे। तो देखिए हम यहाँ से इस तरीके से दोनों कलियाँ हमने ज्वाइंट कर ली हैं। अब हम क्या करेंगे, अपनी बेल्ट में जो हमने कपड़ा एक्स्ट्रा लिया था उसको हम जोड़ के अब इसका नेफा बनाएँगे। ये देखिए, यहाँ से हमने इस तरीके से सिल दिया और यहाँ से खाली छोड़ा था एक इंच। अब इन दोनों को हम इस तरीके से मिलाएँगे और एक सिलाई लगा के और इसका नेफा बनाएँगे। आपका जितना भी कपड़ा कम पड़ता है आप ऐसे ही ज्वाइंट कर लीजिए, जैसे आपको दिख रहा है मैंने ज्वाइंट किया है बेल्ट में, क्योंकि हमारे पैर वाले हिस्से दोनों तैयार हो चुके हैं। अब हम बेल्ट पे आ चुके हैं। तो देखिए यहाँ से हमारा इस तरीके से नाड़े के लिए एक जगह बन गई है। यहाँ से आप मशीन को उठा के थोड़ा सा तब लें। अब जो हमने दो इंच कपड़ा लिया था उसको हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। देखिए ऐसे फोल्ड किया और फिर ऐसे पूरे में इसको हम पूरे राउंड में हमको ये घुमाना है, तो हमारी ये बेल्ट है जो वो छः इंच की तैयार हो जाएगी। तो देखिए ऐसे ऐसे लेके जाना है पूरे में और पूरे में हम इसको राउंड बना देंगे। तो देखिए हमारी बेल्ट भी तैयार हो चुकी है। अब इसका सेंटर कर लेंगे। तो देखिए सेंटर में से हम यहाँ पे कट लगाएँगे। ठीक है, ये सेंटर का कट हो गया और फिर जहाँ तक हमारी प्लेटें आएँगी उसके लिए निशान लगाएँगे। तो हम इसको चार फोल्ड में करेंगे बेल्ट को। ठीक है, अब यहाँ से हम लगाएँगे दस या ग्यारह इंच पे जितने पे भी लगाना चाहती हैं। तो देखिए हम आपको ऐसे समझाएँगे। तो यहाँ से लेके यहाँ तक हम बारह इंच पे निशान लगाएँगे, यानी कट लगा लेंगे बारह इंच पे यहाँ पे और बारह इंच पे ही दूसरी साइड को, यानी कि हमारी प्लेटें बारह बारह इंच तक आएँगी। उसके बाद हमारा जितना भी कपड़ा होगा वो खाली होगा, जैसे कि बैक में छूटता है। ठीक है, अब बारह बारह इंच तक प्लेटों के लिए निशान लगा के वो सेंटर का हो गया जो हमने अभी बताया था। अब इसकी हम प्लेटें डालना शुरू करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम रखेंगे इसको। पहले हमने अपनी बेल्ट को लिया, फिर कली को लिया और फिर रख के सिलाइयाँ लगाएँगे। तो देखिए हम पहले इनका आसन ज्वाइंट कर लेंगे। ये दोनों आसन ज्वाइंट किए हमने, दोनों बैक के आसन और फ्रंट के आसन दोनों को ज्वाइंट कर लेंगे हम और उसके बाद इसकी प्लेटें डालना शुरू करेंगे। तो देखिए या तो आप इसमें अगर आपको बंद करके प्लेटें डालने में दिक्कत आती है तो आप पहले प्लेटें डाल लीजिए, फिर उसके बाद बेल्ट लगाइए, क्योंकि दो तरीके से मैंने बता रखी हैं सलवार। आपको मैंने, आप मेरी वीडियो देखना, मेरे चैनल पे मैंने उसमें भी बता रखी हैं कि कैसे बनाते हैं। अब आसन हमारे एकदम बराबर होने चाहिए। अब दूसरी साइड से भी हम आसन को ज्वाइंट हमने कर लिया है। अब इसके देखिए यहाँ से हम प्लेट डालना शुरू करेंगे। तो हम क्या करेंगे कि ये हमने आसन को देखिए इस तरीके से रखा और यहाँ से मैं अपनी साइड को इसका मुंह करके प्लेट डाल रही हूँ। सॉरी, ये आसन मैंने खुला ही रखा है, बाद में ज्वाइंट करूँगी क्योंकि फिर थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था प्लेट डालने में, तो मैंने इसको अभी खोल ओपन ही रखा है। तो यहाँ से मैं करीबन दो दो इंच की प्लेट डाल रही हूँ। ये देखिए दो दो इंच पे हम प्लेट डालते हुए जाएंगे।
इस तरीके से। और प्लेट हमको जो बारह इंच का निशान था वहाँ तक हमें अपना पूरा कपड़ा सेट करना है और जो सेंटर वाला निशान था वो हमारा बैक आसन उस सेंटर वाले कट से आना चाहिए, यानी कि जो मैंने आपको भी कट लगा के दिखाया था। ये देखिए एक साथ बहुत सारी प्लेटें बना के भी आप इस तरीके से सेट कर सकती हैं, लेकिन प्लेटें आपके इक्वल होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ से हम ऐसे ही कपड़ा उठाते जाएँगे और ये प्लेटें हम उल्टी साइड को डाल रहे हैं, ये भी आप ध्यान रखें। तो देखिए हमारी एक साइड की प्लेटें डल चुकी हैं और अब देखिए हमारा ये बैक का सेंटर आ चुका है, ये बारह इंच तक डल गई। अब ये हमको दिख रहा है ये बैक का सेंटर है। अब उसके बाद जितना कपड़ा हमने इधर खाली छोड़ा है उतना ही कपड़ा इधर खाली छोड़ के और फिर से जो बारह इंच का मैंने निशान लगाया था ये वाला देखिए, अब वहीं से प्लेट डालना हम शुरू कर देंगे। यानी कि मेरी टोटल जो प्लेटें हैं वो चौबीस इंच में आएंगी और उसके बाद जितना कपड़ा हमारा देखिए खाली छूट रहा है उतना खाली छोड़ने के बाद नाप के भी छोड़ सकती हैं, आपको थोड़ी बहुत कन्फ्यूजन हो तो चौबीस इंच तक प्लेट डाल दीजिए, बाकी के कपड़े को खाली छोड़ दीजिए। अब देखिए जैसे मैंने उनका मुंह अपनी तरफ, इनका मुंह उस साइड, तो ऐसे ही आमने सामने मुंह करके आपको प्लेटें डालनी होंगी। तो यहाँ से देखिए इस तरीके से इनका मुंह मैं उस साइड कर रही हूँ। अब ऐसे ही हम इस साइड भी डाल के कंप्लीट करेंगे और फिर अपनी मोहरी को तैयार करना बताएंगे आपको। मोहरी कैसे तैयार करते हैं चौड़ी वाली, और उसमें हम आपको लेस लगाना भी बताएंगे। अगर आप चौड़ी मोहरी की सलवार, पटियाला सलवार बनाओगी तो आपकी जो सलवार है वो बहुत ही प्यारी बनेगी और आपको पूरा लुक दिखाया जाएगा उसका। मैं उसकी फ़ोटो लगा दूंगी तो आप देखना बहुत अच्छा लुक आ रहा है। और उसमें आप पाइपिंग वगैरह दे के भी बहुत अच्छी सलवार अपने लिए बना सकती हैं। और अब तो सेम सलवार और सेम कुर्ती का बहुत ही fashion चल रहा है, तो आप पिंक कुर्ती पिंक सलवार बना सकती हो, ब्लू कुर्ती ब्लू सलवार बना सकती हो। तो इस मेथड से अगर आप बनाएंगी तो बहुत ही अच्छी आपकी सलवारें और कुर्ती बनेगी। तो हमें कमेंट करके बताना कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती हैं। तो देखिए हमारा पूरा कपड़ा एडजस्ट होने वाला है क्योंकि अब हमारा फ्रंट का आसन भी आ चुका है। तो हम ऐसे ही इनको रखते हुए पूरे में प्लेट लगा के तैयार करेंगे और फिर एक सिलाई हम इसके ऊपर से लगा लेंगे। तो देखिए प्लेट का ऐसे ही उसके सामने ही रखना है आपको ऐसे। तो हमारा थोड़ा सा कपड़ा और बचा है और थोड़ी सी जगह बची है, बस ऐसे ही सेट करते हुए जाना है, ज़्यादा कुछ नहीं है सल। तो देखिए हमने दोनों साइड से प्लेटें डाल ली हैं और प्लेटों का मुंह मैंने आमने सामने किया है, ठीक है। अब ये आमने सामने मुंह करने के बाद प्लेट डल गई है। अब एक सिलाई हम इसके ऊपर से लगा लेंगे इस तरीके से। देखिए सिलाई को हम इस तरीके से पूरे में लगाएंगे और फिर उसके बाद इसमें मोहरी बनाना शुरू करेंगे। इससे क्या होता है ना कि हमारी जो सलवार है वो मजबूत बन जाती है, कभी भी आपकी प्लेटें उधड़ेंगी नहीं अगर आप ऐसे सिलाई लगा लेंगी तो।
और प्लेटों को जो कपड़ा था प्लेटों वाला, उसको ऊपर ही करके सिलाई लगाएँ, क्योंकि अगर नीचे करके सिलाई लगाएँगी तो आपका जो कपड़ा है वो नीचे धागे वगैरह निकलते रहेंगे। तो हमेशा जब भी ये सिलाई लगाएँ कपड़े को ऊपर कर दें तब सिलाई लगाएँ। देखिए आपको दिख रहा होगा हल्का हल्का मेरा कपड़ा ऊपर की साइड है, तब मैं पूरे राउंड में सिलाई लगा रही हूँ। अब इसकी मोहरी बनाएंगे। तो चौड़ी मोहरी बनाने के लिए मैंने करीबन चार इंच चौड़ी बुकरम ली है और उससे एक इंच ज़्यादा कपड़ा लिया है, पाँच इंच चौड़ा। अब देखिए हम इसको बुकरम को और इस कपड़े को सीधी साइड रख रहे हैं, दोनों को मिला के, ठीक है। दोनों को मिलाने के बाद इसके साथ रख रहे हैं। और देखिए आप जैसे मैंने चार इंच चौड़ी बुकरम ली है, अगर आपको और चौड़ी मोहरी बनानी है तो आप पाँच से साढ़े पाँच इंच तक ले सकती हैं। वैसे इससे चौड़ी तो नहीं है, लेकिन ये बहुत चौड़ी बनेगी। अब बन अब हम क्या करेंगे, जो हमारा एक इंच कपड़ा है इसको हम इसके ऊपर फोल्ड कर देंगे। देखिए इस तरीके से पूरा कपड़ा हम इसके ऊपर फोल्ड कर रहे हैं और फिर उसके बाद इसको हम उल्टी साइड को ही पूरा कपड़ा फोल्ड करेंगे, यानी कि ये तो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा हो गया। अब उसके बाद देखिए इसको हम इसके ऊपर फोल्ड करके और एक सिलाई लगा लेंगे यहाँ से। ये देखिए इसको बिल्कुल बराबर करके और एक सिलाई आपको लगा लेनी है। सिलाई को बिल्कुल बराबर करके लगाएं, यानी कि कपड़े में कहीं भी सलवटें वगैरह नहीं होनी चाहिए आपकी, एकदम बराबर कपड़ा होना चाहिए। ये देखिए अब यहाँ से सिलाई को हम ऐसे लेके आएंगे और ऐसे ला के एकदम सीधा कर देंगे इसको, और फिर यहाँ से हम एक सिलाई इसके नीचे लगाएंगे। ये देखिए नीचे सिलाई लगाने के बाद अब इसमें आप कोई भी डिज़ाइन बना सकती हैं, जो भी आपको डिज़ाइन पसंद हो। अब यहाँ से देखिए मैं जिगजैग वाला डिज़ाइन बनाऊंगी। पहले मैं सीधी सीधी लाइन खींचूंगी और फिर उसके बाद मैं इसके ऊपर यानी कि नीचे और इसके जो ऊपर वाली साइड है वहाँ पे लेस लगाऊंगी। तो अब मैं ऐसे लहरिया डिज़ाइन भी बोल सकते हैं, जिगजैग वाला डिज़ाइन भी बोल सकते हैं आप इसको। ऐसे ही अब मैं एक सीधी लाइन और एक ऐसा डिज़ाइन, तो ये मैं बना के पूरी मोहरी को, यानी कि जैसे हम आपको ये वाली मोहरी बता रहे हैं, दूसरी मोहरी को भी हमें सेम तैयार करना होगा। तो देखिए हम ये यहाँ तक बना लिए हमने और ये बहुत ही अच्छी लगती हैं बनने के बाद में। इसे आप एंकर थ्रेड से भी बना सकती हैं, उससे भी बहुत अच्छी मोहरी बनती है। तो देखिए हमने पूरी मोहरी बना ली है। अब ये हमने ली है गोल्डन पतली लेस, क्योंकि जो इसकी कुर्ती में वर्क है वो गोल्डन है, तो इसलिए मैं इसमें गोल्डन लेस का यूज़ कर रही हूँ। आप अपनी पसंद से जो भी लेस लगाना चाहती हो वो आप लगा सकती हो, क्योंकि पूरी जो कुर्ती का गला होता है रेडीमेड कुर्तियों का वो बिल्कुल गोल्डन वर्क से भारी है, तो इसलिए मुझे यही लेस सूझी कि मैं यही लगाऊं। तो नीचे बॉटम पे लगा ली है। अब हम ऊपर की साइड लगाएंगे, देखिए इस तरीके से, और दोनों साइड को लगा के हम, और बस दो साइड ही लगाएं, तीसरी साइड ना लगाएं क्योंकि फिर अच्छी नहीं लगेगी। तो दूसरी मोहरी को भी सेम तरीके से तैयार करेंगे और एक्स्ट्रा को हम यहाँ से कट कर देंगे। अब उसके बाद देखिए हमने तैयार कर ली हैं दोनों मोहरी। अब इसकी हम फिटिंग करेंगे। तो देखिए जैसे हमने आपको बताया था कि हम इसे छः के बीच में रखेंगे तो हम यहाँ पे रख रहे हैं इसे साढ़े छः के बीच में, क्योंकि हमारा कपड़ा थोड़ा सा एक्स्ट्रा है। अब साढ़े छः रखने के बाद अब यहाँ से हम ऐसे सिलाई लगा देंगे। ये देखिए यहाँ से हम इस तरीके से सिलाई लगाएँगे और इसको अच्छे से लॉक करके और फिर सिलाई को ऊपर की साइड लेके आएँगे। हल्का सा तिरछा करके लाना है, देखिए जिसे हम ला रहे हैं। और फिर दूसरी मोहरी को भी तैयार करना है, ऐसे ही ऐसे ही तैयार करना है दूसरी मोहरी को भी। देखिए यहाँ से ऊपर की साइड लेके आएँगे आसन तक। आसन दोनों मिलने चाहिए आपके, आसन कहीं से भी। अब देखिए दूसरी मोहरी सेम है, आपको दिख रही है। तो वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं इसका पूरा फ़ोटो लगा दूँगी, आप उसमें देख लीजिएगा। लुक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।